अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे।
क्या आपका भी सपना है यूपीएससी एग्जाम क्रैक करना और तैयारी शुरू करना चाहते हैं? तो हमारे YouTube channel UPSC Anonymous Quiz के माध्यम से आप यूपीएससी से संबंधित ए टू जेड जानकारी प्राप्त करें।
विश्व के प्रमुख आंदोलन। पुनर्जागरण। नवयुग के अवतरण की सूचना देने वाला पुनर्जागरण आंदोलन पंद्रहवीं शताब्दी में हुआ था। पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ होता है फिर से जागना। मध्यकाल में यूनानी एवं लैटिन साहित्य को भुलाकर यूरोप की जनता अंधविश्वासों में पड़ गई थी, उसमें निराशा की भावना एवं उत्साहहीनता ने जन्म लिया था। पुनर्जागरण में मध्ययुगीन आडंबरों, अंधविश्वास एवं प्रथाओं को समाप्त किया तथा उसके स्थान पर व्यक्तिवाद, भौतिकवाद, स्वतंत्रता की भावना, उन्नत आर्थिक व्यवस्था एवं राष्ट्रवाद को प्रतिस्थापित किया। पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। बिजेंटाइन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया का पतन पुनर्जागरण का एक प्रमुख कारण था। इटली के महान कवि दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। इन्होंने इटली की बोलचाल की भाषा टस्कन में डिवाइन कॉमेडी की रचना की। इटली के निवासी पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक माना जाता है। द प्रिंस के रचयिता मैकियावेली को आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक माना जाता है। The last सपर एवं मोनालिसा नामक चित्रों के रचयिता लियोनार्डो दा विंसी चित्रकार के अलावा मूर्तिकार, इंजीनियर, वैज्ञानिक, दार्शनिक एवं कवि और गायक थे। इंग्लैंड के रोजर बेकन को आधुनिक प्रयोग का जन्मदाता माना जाता है। जियाटो को चित्रकला का जनक माना जाता है। कोपरनिकस ने बताया पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है तथा जर्मनी के केपलर ने इसकी पुष्टि की। गैलीलियो ने दोलन संबंधी सिद्धांत दिया, जिससे वर्तमान में प्रचलित घड़ियों का निर्माण हुआ। न्यूटन गुरुत्वाकर्षण के नियम का पता लगाया। फ्रॉम विश्व इतिहास।
एक नज़र मेरे चैनल पर डालते हैं। दोस्तों, UPSC Anonymous Quize यूट्यूब और टेलीग्राम चैनल पर आप सभी का स्वागत है। क्या आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं और यूपीएससी एग्जाम क्रैक करना है तो UPSC Anonymous Quiz YouTube channel के साथ बने रहे। दोस्तों, यहाँ हमारे तरफ से सभी यूपीएससी कोचिंग नोट्स को कलेक्ट करके फ्री में दिए जाते हैं, जो आपकी तैयारी को और मजबूती प्रदान करेगी। ये नोट्स और वीडियो यूपीएससी और आईएएस टॉपर बनने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहे। ये वीडियो सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए भी बनाया गया है। हमारे चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you.